दोस्तों, ये real Upanishad book है। पिछले वीडियो पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद यहाँ से आज पढ़ना शुरू करते हैं। रियल रामायण, महाभारत, वेद, पुराण, कामसूत्र, उपनिषद, ये सब अगर आप शुरुआत से पढ़ना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक कीजिए, या फिर चैनल का नाम kuchalagkuchrochak को यूट्यूब पे सर्च करके फिर प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाके देख सकते हो। मुझ अविच्छिन्न चित्त रूप आत्मा को नमस्कार है। मैं सदैव परम प्रत्यक्ष लब्ध और उदित हूँ। मैं विकल्पों से रहित हूँ। मैं जो हूँ सो हूँ, मुझे नमस्कार है। तू और मैं अनंत है, मैं और तू चिदात्मा है, दोनों को नमस्कार है। मुझ परमेश्वर और मुझ शिव रूप को नमस्कार है। ये आत्मा बैठता हुआ भी नहीं बैठता, जाग जाता हुआ भी नहीं जाता, शांत होता हुआ भी व्यवहार है, कार्य करता हुआ भी कभी लिप्त नहीं होता। तो जैसा कि हमने वाल्मीकि रामायण के वीडियोस में अष्टावक्र गीता में पढ़ा था, अष्टावक्र जी सीता के पिता राजा जनक को यही बोलते हैं और कृष्ण जी भी मैं कहकर इसी मैं के बारे में बात करते हैं। मेरे अष्टावक्र गीता और भगवत गीता दोनों ही आप पढ़ सकते हो। तो ये सदैव सुलभ है, आप्त बंधु की तरह चतुर है और शरीर रूप कमल में भ्रमर की तरह रहता है। ना तो मुझे भोग करने करते रहने की इच्छा है और ना भोग को त्यागने की इच्छा है। जो आता है वो आ जाए और जो जाता है वो चला जाए। मन से मन के पृथक हो जाने पर अहंकार के, और दोस्तों ये खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका है। मन से मन के पृथक हो जाने पर, अहंकार के चले जाने पर और भाव द्वारा भाव का नाश हो जाने पर मैं केवल स्वस्थ रूप में स्थित हूँ। भाव रहित निरंकार, मन रहित, चेष्टा रहित, केवल स्पंद रहित शुद्ध आत्मा रूप हूँ। मेरा शत्रु कहाँ हो सकता है? मेरे शरीर रूपी पिंजरे में रहने वाली निरंकार रूपी चिड़िया तृष्णा रूपी रस्सी को काट कर ना जाने कहाँ उड़ गई, जिसमें अकर्तापन का भाव है, किसी बुद्धि लिप्त नहीं होती, जो सब भूतों को समान भाव से देखता है उसी का जीवन प्रशंसनीय है। जिसका अंतःकरण शीतल है, जो राग द्वेष से शून्य है, जो जगत को साक्षी भाव से देखता है, उसका जीवन धन्य है। जिसको सम्यक ज्ञान प्राप्त हुआ है, जिसने बुरे भले का ध्यान छोड़ दिया है, जिसने चित्त को चित्त में ही संलग्न कर दिया है, उसका जीवन शोभायमान है। ग्राह और ग्राहक संबंध नष्ट हो जाने पर शांति प्राप्त होती है। इसी प्रकार की शांति ही मोक्ष कही जाती है। भूखा हुआ बीज जिस प्रकार अंकुर उत्पन्न करने के योग्य नहीं रहता, इस प्रकार जो जीवन में युक्त हो गए हैं उनके हृदय की वासना शुद्ध बन जाती है। वो पवित्र परम उदार शुद्ध सत्व वाले आत्मा धना धना ध्यान युक्त और नित्य रूप से रूप में स्थित रहते हैं।
जब चेतन चित्त रहित हो जाता है तभी वो आत्मा रूप चेतन कहा जाता है। जब स्वभाव मन इच्छा रहित हो जाता है तो उसमें दोष उत्पन्न नहीं होते। यही सत्यता है, वही शिव रूप है जिसमें परमात्मा परमात्मा अवस्था है, वही सर्वज्ञता है, वही संपूर्ण तृप्ति है जिसमें मन में कोई छिद्र भेदभाव नहीं रहता। यद्यपि मैं बोलता, त्यागता, ग्रहण करता, नेत्रों को खोलता और कंद करता रहता हूँ, पर मैं मनन से युक्त आनंद रूप सेवित आत्मा ही हूँ। संवेद रूपी मल को दूर करके, मन को निर्मूल इच्छा रहित करके, आशा के फंदे को काट कर मैं केवल संवित रूप हूँ। अशुभ और शुभ संकल्पों से रहित होकर मैं निरामय में स्थित हूँ। इष्ट और अनिष्ट के भाव को त्याग कर केवल संवित रूप हो गया हूँ। राग और राग और द्वेष के भाव को त्याग कर विभाग रहित जगत में स्थित अत्यंत सुदृढ़ आत्मा रूपी स्तंभ के आश्रय पर मैं स्थित हूँ। मैं अपने निर्मल और इच्छा रहित आत्मा दशा में स्थित हूँ। चेष्टा और अचेष्टा तथा हेय और उपादेय की भावना से केवल मुक्त हो गया हूँ। मैं कब आत्मसंतोष को प्राप्त होऊँगा, कब स्वयं प्रकाश पद में स्थित होऊँगा होऊँगा और कब पर्वत की गुफा में बैठकर शांत भाव से मनन करूँगा, कब मैं निर्विकल्प समाधि लगाकर शिला के तुल्य निश्चल हो जाऊँगा, कब मैं उस अंश रहित ब्रह्म के ध्यान में ऐसा निश्चल हो जाऊँगा कि कोयले मेरे मस्तक पर घोंसला बना लेंगी। संकल्प रूपी पेड़ों तथा तृष्णा रूपी लताओं को काट कर मन रूपी विस्मृत भूमि में सुखपूर्वक विहार करता हूँ और परम पद को प्राप्त करके केवल रूप होकर अपना ही जप करता हूँ। मैं निर्वाण, निरीह, निरंश, निरीप्सित को प्राप्त होकर स्वच्छ, वीर्यवान, सत्ताशाली, सत्य ज्ञान रूप हो गया हो गया हूँ। आनंद, उपशम, प्रसन्नता, पूर्ण उदारता, सत्य, अद्वैत आदि की भावना करते हुए संन्यासी को अपने स्वरूप में स्थित रहना चाहिए। निर्विकल्प स्वरूप का ज्ञाता होकर निर्विकल्प बनकर ही रहना चाहिए। आतुर संन्यास लेने वाला जीवित रहे तो उसे क्रम संन्यास प्राप्त करने का प्रयत्न करना चाहिए। शूद्र, स्त्री, पतित और रजस्वला में संभाषण नहीं करना चाहिए। किसी देवता के पूजन उत्सव को देखने ना जाए, क्योंकि ये लौकिक कार्य संन्यासी का नहीं है। आतुर और कुटीचक का भू और भव लोक होता है। बहुदक का स्वर्गलोक, हंस का तपोलोक और परमहंस का सत्यलोक होता है। तुरीयातीत और अवधूत श्रेणी वाले भ्रमर कीट के समान अपने स्वरूप का अनुसंधान करते हुए कैवल्य में स्थित रहते हैं। संन्यासी के लिए स्वरूपानुसंधान के अतिरिक्त अन्य शास्त्रों का अभ्यास ऊँट पर केसर लादने के समान व्यर्थ है।
संन्यासी के लिए योग की प्रवृत्ति या सांख्य शास्त्र का अभ्यास या मंत्र तंत्र का व्यापार आदि किसी शास्त्र की वृत्ति वर्जित है। यदि कोई करता है तो वह मृतक शव पर अलंकारों के समान है और Sanyas के कर्म और विद्या के प्रतिकूल है। संन्यासी को नाम कीर्तन आदि में भी भाग नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कोई भी कर्म करने से उसका फल भोगना ही पड़ेगा। उसे अरंड का तेल के फेन के समान सबको त्याग देना चाहिए। उसे ना तो देवता का प्रसाद ग्रहण करना चाहिए और ना किसी बाह्य देवता की पूजा करनी चाहिए। उसे अपने अतिरिक्त सबको त्याग कर हाथ या मुख से ग्रहण करते हुए मधुकरी वृत्ति पर जीवन निर्वाह करना चाहिए, जिससे शरीर में चर्बी ना बढ़े और विहार करते रहना चाहिए। वो हाथ से या मुख से भिक्षा ग्रहण करके समय व्यतीत करे। दो भाग में आहार करे, एक भाग में जल पिए और एक भाग वायु के लिए खाली रखे। सदैव भिक्षावृत्ति ही करे, एक ही घर से लगातार कभी भोजन ग्रहण न करे। जो शांत भाव से उसकी राह देखते हो उनके यहाँ यत्नपूर्वक जाए। क्रियावान शुद्ध आचार वाले पाँच सात घरों पर भिक्षा के लिए जाए और गौ के दुहने में जितना समय लगता है उतनी देर तक प्रतीक्षा करे। जहाँ तक जहाँ एक बार हो आया वहाँ दोबारा ना जाए। रात के आहार से उपवास श्रेष्ठ है। उपवास की अपेक्षा अयाचित भिक्षा श्रेष्ठ है। रात की आहार की अपेक्षा उपवास श्रेष्ठ है। तो अभी भी कुछ जो आयुर्वेद के ज्ञाता है वो भी, जो मेडिकल नॉलेज रखते हैं वो भी यही कह रहे हैं कि रात का जो खाना है वो ना खाए तो ही शरीर के लिए बेस्ट है, या फिर जितना जल्दी हो सके सुबह छः बजे तक अगर डिनर कर ले तो अच्छा है। अच्छा, अयाचित से भिक्षा मांग कर खाना श्रेष्ठ है, इसलिए यथासंभव भिक्षा का ही आश्रय ले। भिक्षा काल में दाएँ या बाएँ मार्ग से घर में प्रवेश ना करे। जिस घर में दोष ना हो उसे भूल या मोह से छोड़ छोड़ ना जाए। यदि वैदग्य श्रद्धा भक्ति से रहित हो उसके यहाँ भिक्षा ना करे, और जो संस्कारहीन भी श्रद्धा भक्ति रखने वाला हो तो उसके यहाँ भिक्षा ग्रहण कर ले। भिक्षा का मतलब होता है कि जो अपने आप मिल जाए। भिक्षा पांच प्रकार की कही गई है: असंकल्पित साधुकर, प्राकपनित, अयाचित, तात्कालिक और उत्पन्न। मन में संकल्प किए बिना किन्हीं तीन, पाँच या सात घरों से मधुमक्खी के समान भिक्षा ग्रहण करना असंकल्पित मधुकर है। प्रातःकाल अथवा पहले दिन कोई भक्तिपूर्वक प्रार्थना करे तो उसके यहाँ प्राकपनित भिक्षा की जा सकती है।
भिक्षा के लिए फिरते हुए यदि कोई निमंत्रित करे तो संन्यासी को उसके यहाँ अयाचित भिक्षा है। भिक्षा के लिए निकले निकलते समय यदि कोई ब्राह्मण आकर भोजन करने को कहे तो उसे तात्कालिक भिक्षा को सदैव ग्रहण कर सकता है। यदि कोई ब्राह्मण मठ में ही तैयार भोजन ले आने आए तो उसे भिक्षाभिलाषी साधु उत्पन्न भिक्षा करते हैं। अगर आवश्यकता पड़ जाए तो संन्यासी भिक्षा म्लेच्छ के यहाँ भी यहाँ से भी मांग ले, पर एक ही स्थान पर कभी आहार ग्रहण ना करे, चाहे वो बृहस्पति के समान पूज्य का घर ही क्यों ना हो। उसे सदा याचित अथवा अयाचित भिक्षा भिक्षा द्वारा ही निर्वाह करना करना उचित है। वायु सबको स्पर्श करता है, अग्नि सबको जलाता है, जल में मल मूत्र डाल दिया जाता है, पर ये इनके स्पर्श दोष से दूषित नहीं होते। उसी प्रकार संन्यासी अन्न दोष से दूषित नहीं होता। धुआँ और मुसल के शब्द से रहित जहाँ आग बुझ चुकी हो और लोग भोजन कर रहे हों, वहाँ दोपहर के पश्चात भिक्षा करें। आपत्तिकाल में संन्यासी निंदनीय, पतित और पाखंडी को छोड़कर सब वर्णों के यहाँ भिक्षा मांग सकता है। संन्यासी के लिए घी कुत्ते के मूत्र के समान है, शहद शराब के तुल्य है, तेल शुकर मूत्र के समान है, लहसुन युक्त पदार्थ, उड़द के पदार्थ आदि गोमांस के तुल्य है, दूध मूत्र के समान है। गोमांस, दूध ये सब कुछ नहीं खाना चाहिए, लहसुन, शहद, घी। इसलिए उसे सदैव घी या घृत आदि से रहित भोजन ही प्रयत्न प्रयत्नपूर्वक ग्रहण करना चाहिए। घी आदि के पकवान कभी ना खाए। संन्यासी के लिए उसका हाथ ही बर्तन है, उसी में सदैव भोजन करे। इस प्रकार भोजन करने वाला एक दिन में दूसरी बार भोजन न करे। जो मुनि गौ के समान आहार करता है वो सब में समभाव प्राप्त करके अमृतत्व को प्राप्त हो जाता है। घी को रुधिर रुधिर के और एकत्र किए अन्न को मांस के समान त्याग दे। गंध लेपन को गंदी वस्तु के समान, नमक को अन्यज के समान, वस्त्र को झूठे बर्तन के समान, तेल की मालिश को स्त्री प्रसंग के समान, हँसी मजाक को मूत्र की तरह, घमंड को गोमांस के समान, अपरिचित के घर की भिक्षा को चांडाल के समान, स्त्री को सर्पिनी के समान, सुवर्ण को का, कालकूट के समान, सभा आदि को शमशानवत, राजधानी को कुंभीपाक नर्क के तुल्य, एक ही घर के भोजन को मृतक पिंड के समान समझकर त्याग दे। देव पूजन ना करे।
यानी देवताओं का पूजा ना करे, सांसारिक प्रपंच को त्याग कर जीवन मुक्त बने, आसन पात्र लोभ संचय शिष्य करना, दिन में सोना, व्यर्थ बातें करना, ये छह बातें संन्यासी के लिए बंधनकारी है। वर्षा के अतिरिक्त जो स्थान है वो आसन कहलाता है। संन्यासी के व्यवहार के लिए जो तू बा आदि बतलाए गए हैं, उनके खो जाने पर दूसरे का ले ले लेना पात्र लोभ है। अपना दंड खो जाने पर दूसरे का ग्रहण करना आ, कर लेना परिग्रह है। आगे के लिए संग्रह करके रखना संचय कहा जाता है। शुश्रूषा, लाभ, पूजा, यश के लिए चेष्टा करना भी परिग्रह है। जो आत्मा कल्याण के लिए करुणापूर्वक आए, उसके सिवाय अन्य को शिष्य बनाना शिष्य संग्रह कहा जाता है। संन्यासी में विद्या दिन का प्रकाश और अविद्या रात्रि समझी जाती है, इसलिए विद्याभ्यास में प्रमाद करना दिन में सोना कहा जाता है। आध्यात्मिक कथा, भिक्षा की बात, अनुग्रह, प्रश्न का उत्तर देने के सिवा और जो बात की जाए वो व्यर्थ का बोलना गपशप समझा जाता है। घमंड और मत्सरता, एकांत गंध पुष्प आभूषण, पान खाना, तेल लगाना, कीड़ा, भोगाकांक्ष, रसायन, खुदामद, निंदा, कुशल प्रश्न, खरीदने बेचने की बातें, क्रियाकर्म, वाद विवाद, गुरु के वाक्य का उल्लंघन, संधि विग्रह की बातें, पलंग, श्वेत वस्त्र, वीर्य त्याग, दिन का सोना, भिक्षा पात्र, स्पर्श, विष, शास्त्र, जीव हिंसा, क्रोध, मैथुन, इन सब का संन्यासी पूर्णतः त्याग करे। जो गृहस्थी के धर्म, व्रत, गोत्रादि के आचार, पिता और माता के कुल की संपत्ति आदि निषिद्ध माने गए हैं, इनका सेवन करने से नीच गति प्राप्त होती है। तो संन्यासी मतलब उस समय एक ही मतलब हुआ करता था कि कुछ भगवा रंग पहन के दाढ़ी बढ़ा के घर से निकल जाना। वो फिजिकली होता था और मेंटली भी होता था। अभी भी वही है, अगर आप मेंटली संन्यासी हैं तो मतलब आप संन्यासी हैं, चाहे आप घर से निकले या ना निक, ना निकले। आप मेंटली ये सब नियम अगर पालन करते हैं, सब कुछ मेंटली और स्पिरिचुअली ही है, फिजिकली बहुत कम होता है। जो गृहस्थियों के धर्म, व्रत, गोत्र आदि के आचार, पिता और माता के कुल की संपत्ति आदि निषिद्ध माने गए हैं, इनका सेवन करने से नीच गति प्राप्त होती है। वृद्ध हुआ विद्वान संन्यासी वृद्धा स्त्री का भी विश्वास ना करे, क्योंकि पुरानी गुडी में पुराना कपड़ा ही लगाया जाता है। स्थावर जंगम बीज सुवर्ण बीज आयुध, इन सबको संन्यासी मूत्र विष्ठा के तुल्य त्याग्य समझकर ग्रहण ना करे। आपत्ति काल के सिवाय मार्ग के लिए संन्यासी को कुछ भी पास में नहीं रखना चाहिए। यदि अन्न न मिले तो पकवान ग्रहण कर सकता है।
स्वरूप और युवावस्था वाले संन्यासी को कभी किसी के घर में नहीं रहना चाहिए। दूसरे के लिए ना कोई वस्तु लेनी चाहिए और ना देनी चाहिए। संन्यासी को अन्य प्राणियों के कल्याण के लिए दीनता का आचरण करना चाहिए। पका हुआ अथवा बिना पका हुआ मांगने से अधोगति को प्राप्त होता है। खाने पीने का लालच रखने वाला वस्त्र, ऊनी कपड़ा अथवा बिना ऊन का कपड़ा, रेशमी कपड़ा, इन वस्तुओं को ग्रहण करने से संन्यासी का असग्नि असंदिग्ध रूप से पतन होता है। उसे तो अद्वैत रूपी नौका में बैठ जीवन मुक्त अवस्था को प्राप्त होना चाहिए। वाणी के दंड के लिए मौन रहे, काया को दंड देना हो तो उपवास करे, मन को दंड देना हो तो प्राणायाम करे। सभी कर्मों से बंधन में पड़ते हैं और अविद्या से छुटकारा पाते हैं। इसलिए ज्ञानी संन्यासी कर्म से पृथक रहते हैं। गलियों में बहुत से पुराने वस्त्र मिल जाते हैं और भिक्षा भी सर्व प्राप्त हो जाती है। भूमि में चाहे जहाँ सोने की सैया प्राप्त हो सकती है। संन्यासी को किस बात का दुख है? संन्यासी को समस्त प्रपंच ज्ञान की अग्नि में जला देना चाहिए। जो अपनी आत्मा में अग्नि का समारोह करता है वही महाज्ञानी अग्निहोत्र है। मर्जारी और बानरी नाम से दो प्रकार की प्रवृत्ति बतलाई गई है। ज्ञान का अभ्यास करने वालों की मुख्यतः मार्जरी प्रवृत्ति होती है और गौण रूप से बानरी होती है। बिना पूछे कुछ भी ना बोले और कोई अन्याय का प्रश्न करे तो भी ना बोले। ऐसे समय जानता हुआ भी जड़ मूल का जड़ मूल के समान आचरण करे। अगर किसी तरह का पाप प्रपंच उपस्थित हो जाए तो बारह हजार तारक मंत्र का जप करके उस पाप को काट दे। जो प्रतिदिन बारह हजार प्रणव का जाप करता है उसे बारह महीने के भीतर पर ब्रह्म का साक्षात्कार हो जाता है। ऐसा ये उपनिषद है। हरिओम तत्सत। नारद परिव्राजक उपनिषद शांति पाठ। ओम शांति। इसके बाद यहाँ से शुरू होता है। एक समय परिव्राजकों में श्रेष्ठ श्री नारद जी सब लोगों में भ्रमण कर रहे थे। वे अत्यंत पुण्य भूमियों और तीर्थ स्थानों में गए तथा उनमें पदार्पण से वे स्थान और पवित्र हो गए। उन तीर्थ के दर्शन से उन्होंने स्वयं भी चित्त शुद्धि प्राप्त की। उनका मन अशांत अत्यंत शांत था, संपूर्ण इंद्रिया वश में थी। वे सब और विरक्त थे और उनके मन में किसी भी जीव के प्रति द्वेष भाव नहीं था। वे अपने स्वरूप के अनुसंधान में लगे हुए विचरण करते करते नैमिषारण्य में गए।
वो तीर्थ संयम नियम में नियम से उत्पन्न आनंद के कारण सब तीर्थों की गणना में विशिष्ट है। उन स्थान पर अनेकों ऋषि मुनि निवास करते हैं। नारद जी ने उन पुण्य भूमि का दर्शन किया और वहाँ उनकी वीणा से वैराग्य का बोध कराने वाले विशेष स्वर झंकृत हो रहे थे। वे सांसारिक चर्चा से अलग रहते हुए श्रेष्ठ प्रभुकथा से रस लेते थे। उनके गीतों गीतों को सुनकर सभी स्थावर जंगम प्राणी आनंद में निमग्न हो जाते थे। उनका भक्ति संधान संगीत मनुष्य, मृग, देवता, किन्नर, गंधर्व, अप्सरा आदि को भी आकर्षित कर रहा था। उस समय उस स्थान पर द्वादश वर्षीय सत्र याग हो रहा था। उस महायज्ञ में देवज्ञ, तपस्वी, ज्ञान वैराग्य से संपन्न शौनक आदि महर्षियों ने भाग लिया था। परम भागवत देवर्षि नारद का आगमन देख उन सब महर्षियों ने अत्यंत स्वागत किया। उनके चरणों में मस्तक झुकाकर सत्कार पूर्वक उन्हें एक श्रेष्ठ आसन पर बैठाया। इसके पश्चात सभी अपने अपने स्थानों पर बैठ गए। फिर शौनक आदि ने उनसे विनम्रता पूर्वक प्रश्न किया, हे देवर्षि नारद जी, विश्वपाश से मुक्ति का क्या उपाय है? ये कृपा कर हमारे प्रति कहने का कष्ट करें। इस प्रकार का प्रश्न सुनकर तीनों लोकों में प्रसिद्ध देवर्षि नारद प्रसन्न होते हुए कहने लगे, ऋषिगण, श्रेष्ठ कुल में उत्पन्न हुए पुरुष का यही उपनयन न हुआ हो तो सर्वप्रथम विधिवत उपनयन संस्कार करना चाहिए। इसके पश्चात जो गुरु चौबीस संस्कारों से संपन्न हो, ऐसे गुरु के आश्रम में जाकर रहे, वहाँ गुरु की सेवा करे और अपनी शाखा का अध्ययन करे। फिर सभी विद्याओं का अभ्यास करता हुआ बारह वर्षों तक गुरु की सेवा में लगा रहे। इस अवधि में पूर्ण ब्रह्मचारी रहे। फिर चौ पच्चीस वर्षों तक गृहस्थ धर्म का सेवन करे और पच्चीस वर्ष तक वानप्रस्थी होकर उनके अंतर्गत नियमों का भले प्रकार पालन करे। ज्ञानी जन चार प्रकार का ब्रह्मचर्य बताते हैं, गृहस्थ छह प्रकार का और वानप्रस्थ चार प्रकार का कहा गया है। उन सबका भले प्रकार अभ्यास कर उन उन आश्रमों के सब कर्मों को अनुष्ठित करे। फिर चारों साधनों से संपन्न होकर संपूर्ण विश्व से ऊपर उठकर मन, वाणी, कर्म, देह आदि के द्वारा सब प्रकार की आशा का त्याग करे और वासना, ऐसना आदि का आदि का भी सर्वथा छोड़ दे। फिर किसी के प्रति द्वेष भावना ना करे। मन मन और इंद्रियों को वश में करके संन्यास ग्रहण कर ले और संन्यास आश्रम में रहकर अपने अविनाशी रूप का ध्यान करता रहे। इस प्रकार के ध्यान में तन्मय पुरुष देह त्याग के पश्चात मोक्ष को प्राप्त होता है। ये उपनिषद है। शौनक आदि सभी महर्षियों ने पुनः भगवान नारद जी से प्रार्थना की, प्रभु, संन्यास की विधि हमारे प्रति कहिए। नारद जी ने उन सब पर प्रसन्न दृष्टि डाली और कहने लगे, संन्यास का पूर्ण स्वरूप पितामह ब्रह्मा जी के श्रीमुख से ही सुनना श्रेष्ठकर होगा। इस प्रकार कहकर सत्र याग के पूर्ण होने पर उन सबको साथ लेकर वे ब्रह्मलोक में पधारे और ब्रह्म के ध्यान में तन्मय हुए परमेष्टि ब्रह्मा जी को प्रणाम कर स्तुति करने लगे। इसके पश्चात ब्रह्मा जी ने सबको यथा योग्य आसन पर बैठने का आदेश दिया। फिर नारद जी ने ब्रह्मा जी से प्रार्थना की, ब्राह्मण, आप हमारे गुरु एवं पिता हैं, आप सर्वज्ञ एवं सभी विद्याओं के पूर्ण ज्ञाता हैं, इसलिए मेरे एक अत्यंत प्रिय रहस्य पर प्रकाश डालने की कृपा करें। आपसे भिन्न ऐसा कोई नहीं जो मेरे इच्छित रहस्यों को भले प्रकार समझा सके। यदि आप मेरे अभिष्ट विषय का रहस्य बताने का बताने को प्रस्तुत हो तो निवेदन है कि आप संन्यास के स्वरूप एवं क्रम का यहाँ उपस्थित हम सब के प्रति उपदेश करिए। नारद जी नारद जी द्वारा इस प्रकार की जिज्ञासा किए जाने पर ब्रह्मा जी ने सबकी ओर देखा और घड़ी के लिए वे समाधिस्थ होकर जन्म मृत्यु रूप सांसारिक दुखों से छुटकारा पाने का उपाय सोचने लगे। फिर उन्होंने नेत्र खोलकर नारद जी की और पुनः देखकर कहा, है नारद, प्राचीन काल में पुरुष सूक्त में तथा उपनिषद में कहे गए गूढ़ रहस्य के अनुकूल सर्वश्रेष्ठ दिव्य विग्रहधारी विराट पुरुष ने मेरे प्रति जो उपदेश किया था, उसी को मैं तुम्हारे प्रति कहता हूँ। संसार का रूप और क्रम अत्यंत ही रहस्यपूर्ण है, उसे तुम दत्तचित होकर श्रवण करो। माता पिता की आज्ञा में चलने वाले श्रेष्ठ कुलोत्पन्न बालक का यदि उपनयन संस्कार हुआ हो तो सर्वप्रथम उसका उपनयन संस्कार करे, फिर वो बालक अपने माता पिता के पास से किसी उच्च कुलोत्पन्न सदगुरु के आश्रम में जाकर रहे। वे गुरु श्रोत्रिय शास्त्रानुगामी श्रद्धालु और गुणवान हो। उनकी सेवा में उपस्थित होकर चरणों में नमस्कार कर उन पर अपना अभिष्ट प्रकट करे। फिर उनकी आज्ञा पाकर बारह वर्षों तक ब्रह्मचर्य पूर्वक तथा गुरु सेवा करते हुए सभी विद्याओं का अभ्यास करें। अध्ययन पूर्ण होने पर कुल के अनुरूप किसी श्रेष्ठ कन्या से गुरु की आज्ञा लेकर विवाह कर और पच्चीस वर्षों तक गृहाश्रम का पालन करें। मतलब संन्यासी भी विवाह भी कर सकता है। खाली वंश आगे बढ़ाने के लिए गुरु की आज्ञा से अपनी अंशवृत्ति के विचार से पुत्रोत्पत्ति कर्म करें। पच्चीस वर्ष बीतने पर वानप्रस्थी हो जाए। इस आश्रम में भी पच्चीस वर्ष रहे। तीनों समय स्नान और दिवस के चतुर्थ प्रहर में एक बार भोजन करे। ग्राम या नगर के परिचित मार्ग का त्याग कर अकेला ही वन में निवास करे। बिना जो जोते हुए उत्पन्न हुए चावल आदि एकत्र कर उसी से आश्रम के अनुरूप धर्म निर्वाह कर देखे सुने लोक परलोक के भोगों से पूर्ण वैराग्य धारण कर ले और चालीस संस्कारों से संपन्न हो चित्त की सर्वथा शुद्ध कर ले। आशा असूया ईर्ष्या अहंकार आदि का त्याग कर चार प्रकार के साधनों से संपन्न हो जाए। इसके पश्चात वो संन्यास ग्रहण करने का अधिकारी होता है। फिर देवर्षि नारद ने अपने पिता ब्रह्मा जी से प्रश्न किया, भगवान, संन्यास ग्रहण कैसे किया जाता है और उसका अधिकारी कौन है, ये बताने की कृपा करिए। इस पर ब्रह्मा जी ने कहा, संन्यास का अधिकारी कौन है पहले इस पर ही प्रकाश डालना उचित है। इसके पश्चात संन्यास की विविध पर प्रकाश डाला जाएगा। अंगहीन, नपुंसक, पतित, श्रेन, बधिर, मूक बालक, पखंडी, लिंगी, वैतनिक, अध्यापक, सिपिविष्ट, अयाज्ञिक आदि यदि विरक्त हो तो भी संन्यास के अधिकारी नहीं है। यदि वे संन्यास ग्रहण कर ले तो भी उन्हें महावाक्य का उपदेश ग्रहण करने का अधिकारी नहीं है। जो पहले से ही संन्यास आश्रम के अनुकूल आचरण करने वाला है वही उसमें प्रवेश कर सकता है। जो न किसी से डरता है न किसी को डराता है उसे ही स्मृतियाँ परिव्राजक कह, कहती हैं। पुरुषोत्तहीन, अंगहीन, नेत्रहीन, बालक, पतित, द्विज, चक्री, लिंगी, पाखंडी, शिपिविष्ट और अयाज्ञिक, वेतनभोगी, अध्यापक तथा दो दान बार संन्यास दो दान बार संन्यास ले चुकने वाला वो यह सभी आयुत संन्यास वाले हो सकते हैं, परंतु क्रम संन्यास के योग्य नहीं है। आतुर संन्यास का कौन सा समय माना गया है? इस प्रश्न का उत्तर है कि मरण काल में प्राण निकलने का समय ही आतुर संन्यास का समय कहा गया है। इसके भिन्न कोई समय ठीक नहीं है। यदि आतुर संन्यास की प्राप्ति भी ठीक समय पर हो जाए तो उससे मुक्ति हो सकती है। इसे ग्रहण करने वाले विद्वान पुरुष शास्त्र सम्मत मंत्रों के पाठ पूर्वक सविधि सब आवश्यक कर्म पूर्ण करके मंत्रों का उच्चारण करता हुआ संन्यास ले। आतुर संन्यास और क्रम संन्यास के विधान में कोई भेद नहीं है, क्योंकि कर्म मंत्र द्वारा ही प्रेरित होता है। प्रत्येक मंत्र किसी न किसी कर्म से संबंधित है। मंत्रों के बिना कोई भी कर्म यथार्थ कर्म नहीं है, इसलिए मंत्रों को नहीं छोड़ना चाहिए। मंत्र के बिना किया हुआ कर्म बुझी हुई राख में छोड़ी जाने वाली आहुति के समान निरर्थक है। शास्त्र की विधि के अनुसार वर्णित कर्मों के संक्षेप में करने से आतुर संन्यास की क्रिया पूर्ण होती है, इसीलिए इसमें बारंबार मंत्रोच्चारण उचित है। अग्निहोत्री पुरुष यदि अन्य देश में गया हुआ हो और वहाँ जाकर वो विरक्त हो जाए तो जल में प्रजापत्येष्टि कर्म करके संन्यास ग्रहण कर ले। ये प्रजापत्य योग मन से करे अथवा सविधि मंत्रोच्चारण द्वारा करे अथवा वेदोक्त विधि से कर्मानुष्ठान द्वारा करे, ऐसा करने पर ही संन्यास ले, नहीं तो वो अपने धर्म से गिर जाता है। संन्यास की इच्छा तभी करे जब सभी पदार्थ के प्रति मन में पूर्ण विरक्ति हो जाए। इससे विपरीत आचरण मनुष्य को पतित करने वाला है। वैराग्य होने पर ही संन्यास ले और मन में किंचित भी राग रहे तो घर को ना त्यागे। घर के प्रति अगर मोह हो, घर जाने की इच्छा हो तो संन्यास ना ले। जो द्विज मन में राग रहते हुए भी संन्यास ले लेता है वो अधम नरक को प्राप्त होता है।
जिसकी जिह्वा, उपस्थ, उदर और हाथ आदि इंद्रियाँ यशवर्ती हो अथवा जो अविवाहित हो, ऐसा ब्रह्मचर्य संपन्न ब्राह्मण संन्यास ग्रहण करे। जगत को निस्सार समझकर सार वस्तु को पाने की कामना से ज्ञानी पुरुष पूर्ण विरक्त होकर अविवाहित रहते हुए ही संन्यास ग्रहण कर लेते हैं। कर्म प्रवृत्ति का और ज्ञान संन्यास का प्रमुख लक्षण है, इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति ज्ञान को लक्ष्य से रख कर ही संन्यास ले। परम तत्व रूप सनातन ब्रह्म का ज्ञान होने पर एक दंड धारण करे और यज्ञोपवीत तथा शिखा का भी त्याग कर दे। जो पुरुष परमात्मा में अनुराग तथा उससे भिन्न सब पदार्थों में वैराग्य रखता है, जिसके मन से तीनों ऐषणाएँ निकल चुकी है, वही भिक्षा से प्राप्त अन्न का सेवन करने का अधिकारी है। जैसे साधारण मनुष्य अपनी प्रशंसा और आदर से अत्यंत प्रसन्न होता है, वैसे ही प्रसन्नता पिटने पर भी बनी रहे, तभी उसे भिक्षु होने का अधिकार है। जो अपने को ही प्रसिद्ध अद्वितीय अक्षर ब्रह्म मानता है, वही शिक्षा का अन्न खाने का अधिकारी पाता है। जिसमें शक्ति, शम, दम, शौच, संतोष, सत्व, सरलता, दम्भहीनता और असंचयता वृद्धि हो, वही Sanyas आश्रम में प्रविष्ट होने का अधिकारी माना गया है। मन, वाणी और कर्म द्वारा किसी के प्रति ईर्ष्या भाव न रखना संन्यासी का कर्तव्य है। इस प्रकार के कर्मों का आचरण करते हुए एकाग्र मन से उपनिषदों को सुने और ब्रह्मचर्य पालन तथा स्वाध्याय करता हुआ ऋषि ऋण से मुक्त हो यज्ञ अनुष्ठान द्वारा देव ऋण को चुकाए और पुत्रोत्पत्ति द्वारा पितृ ऋण से मुक्त होकर संन्यास ले। मतलब पुत्र प्राप्त करके अब पुत्र ऋण से मुक्ति मिल सकती है, फिर संन्यास ले। धृति, क्षमा, दम, अस्तेय, शौच, इंद्रिय निग्रह ही विद्या, सत्व और आक्रोश, ये दस लक्षण धर्म के हैं। जो पुरुष भूतकालीन भोगों का चिंतन, वर्तमान काल में प्राप्त भोगों का स्वागत तथा भविष्य में प्राप्त होने वाले भोगों की कामना नहीं करता, वही संन्यास आश्रम में रह सकता है। जो अंतःकरण में अवस्थित इंद्रियों को और बाह्याभ्यंतरिक विषयों को मन में स्थान न देने में समर्थ है, वही Sanyas आश्रम में रहने का अधिकारी है। जैसे प्राणहीन शरीर को सुख दुख का अनुभव नहीं होता, वैसे ही प्राणों के वर्तमान रहते जिसे सुख दुख व्याप्त नहीं करते, वो Sanyas आश्रम में रहने का पूर्ण अधिकारी है। दो लंगोटिया, एक गुड्डी और एक डंडा, यही वस्तुएँ संन्यासी संग्रह कर सकता है, इससे अधिक संग्रह नहीं कर सकता। यदि लोभ बस अधिक वस्तु एकत्र करता है तो वो मरने पर रौरव नरक को प्राप्त होकर फिर पशु पक्षी आदि योनियों में जन्म लेता है। दंड आदि से रक्षा करने के लिए जीर्ण शीर्ण स्वच्छ वस्त्रों को सीकर गुड़ी तनावे और निर्जन स्थान में जाकर रहे, भगवे वस्त्र पहने एक वस्त्र धारण करे और वस्त्रहीन रहे। दृष्टि को इधर उधर न फिरा कर एक स्थान पर ही रखे। मन में किसी वस्तु की इच्छा उत्पन्न न होने दे। सदा अकेला ही घूमे। वर्षा ऋतु में एक स्थान पर रहे। स्त्री पुरुष कुटुंब वेदांग ग्रंथ यज्ञ का एवं यज्ञोपवीत को सर्वथा त्याग दे। इस प्रकार संन्यासी पुरुष अपनी विशिष्ट विशिष्टता बता बताए बिना ही विचरण करे। तो उस समय के लोग ऐसा कर सकते थे, इसलिए वो बहुत ही आसानी से दिव्य यानी ब्रह्म बन जा जाते थे, परमात्मा बन जाते थे ऐसा करके। अभी कोई घर छोड़कर नहीं जा सकता। संयमी सबके प्रति ममता को दूर करे, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार आदि दोषों को त्याग दे, राग द्वेष को मन में ना आने दे, सुवर्ण पाषाण अथवा मृतिका को समान ही माने, हिंसा से परे और निष्प्रिय होकर रहे, दंभ अहंकार हिंसा परम निंदा आदि से मुक्त तथा आत्मज्ञान प्राप्त कराने वाले उपयोगी गुणों से संपन्न संन्यासी ही मोक्ष का अधिकारी है। इंद्रिय के विषयों का विषयों में आसक्त रहने के कारण अनेक दोषों का प्रादुर्भाव होता है। यदि वही इंद्रिय भले प्रकार वशीभूत हो जाए तो वो सिद्धिदायिनी होती है। भोगों का उपभोग करने से विषय की कामनाएँ कभी शांत नहीं होती। भोग तो घी की घी द्वारा अग्नि के अधिक प्रदीप्त होने के समान उनकी वृद्धि करते हैं। जो पुरुष कठोर या मीठे वचन सुनकर स्वादिष्ट या स्वादिष्ट या कुरुधिपूर्ण भोजन करके कोमल या कठोर वस्तु को छूकर सुंदर अथवा असुंदर रूप देखकर सुगंध या दुर्गंध सुनकर ना तो प्रसन्न होता है ना ग्लानि का अनुभव करता है। मतलब ना ही अप्रिय को पाकर दुखी होता है और ना प्रिय को पाकर खुश होता है, सब में समान अनुभूति करता है। यही चीज़ कृष्ण गीता में कहते हैं अर्जुन से। आप गीता के वीडियोस भी देख सकते हैं। वही जितेंद्रिय समझना चाहिए जिनके मन वाणी में पवित्रता, जो सदा दोष रहित है, वही मनुष्य वेदांत वेदांत सुनकर उसका पूरा फल पा सकते हैं। ब्राह्मण सम्मान को विष के समान उद्विग्न करने वाला समझे और अपमान को अमृत के समान उपकारी मानकर उसकी कामना करे। अपमान प्राप्त कर मनुष्य सुखपूर्वक सोता जागता और विचरण करता है और जो उसका अपमान करता है वो स्वयं ही नष्ट हो जाता है। ये शरीर नाशवान है, इसको साथ लेकर किसी के साथ शत्रुता ना करे, किसी का अनादर ना करे और दूसरों के कठोर वचनों को सहन कर ले। जो क्रोध करे उसके प्रति क्रोध ना करे, जो गाली दे उसे गाली ना देकर अच्छी वाणी से बोले। वाणी दो नेत्र दो कान दो नाक के छिद्र और एक मुख, इन सात द्वारों से संबंध रखने वाली है। इसे कभी असत्य कथन में ना लगाए। जो पुरुष सुख की प्राप्ति की इच्छा करे वो आध्यात्मिक विषय में मन लगाकर स्थित भाव से बैठे, किसी से कुछ याचना न करे, मन में किसी प्रकार की कामना उत्पन्न न होने दे, अपने कम में किसी अन्य व्यक्ति की सहायता न ले और अकेला ही संसार में विचरण करे। मनुष्य इंद्रियों को वश में रखे, राग द्वेष को समाप्त कर दे और किसी भी जीव की हिंसा ना करे। इससे मनुष्य अमृतत्व को प्राप्त होता है। ये देह रोगों का घर है, अस्थियाँ इसमें स्तंभों के समान है तथा स्नायुओं का जाल डोरियों के समान पूरा हुआ है। इस पर मांस रक्त का पलस्तर हो रहा है और चर्म से मर दिया गया है। ये सदा मलमूत्र से युक्त रहता है, इसके भीतर दुर्गंध भरी हुई है। वृद्धावस्था और शोक से संतप्त रहने से उसमें सदा आतुरता रहती है। वीर्य और रज से इसकी उत्पत्ति हुई है, इसलिए ये रजस्वल है। ये नित्य भी नहीं है, अर्थात किसी न किसी दिन समाप्त होगा ही। इसमें पंचभूतों का सदा डेरा लगा रहता है, इसलिए इसे त्याग देना चाहिए। इस मांस मज्जा रक्त मलमूत्र आदि से निमित्त देह से यदि मूर्ख मनुष्य प्रेम रखता है तो वो नरक प्रेम से प्रेम करने वाला ही होगा। इस देह में स्थित अहंकार काल सूत्र नरक का मार्ग है। वो महाबीजी नरक में पहुंचाने के लिए जाल के रूप में बिछा है। वही अस्थिपत्र नरक की श्रेणी का है। यही अहम कुत्ते का मांस ग्रहण करने वाली चांडालिनी के समान है। इसलिए प्रयत्नपूर्वक इस अहंकार भाव को छोड़ दे। कल्याण की इच्छा वाला पुरुष विनाश काल में भी इसका स्पर्श न होने दे। अपने प्रियजनों में पुष्प और शत्रुओं में पाप का त्याग कर स्वयं उनसे कोई संबंध न रखे। ऐसा साधक ध्यान योग में लीन रहकर सनातन पुरुष ब्रह्म को प्राप्त होता है। संपूर्ण विषयों में धीरे धीरे अनासक्त होकर सब द्वंद्वों से छुटकारा प्राप्त कर संन्यासी पर ब्रह्म में स्थित हो, होता है। सिद्धि चाहने वाला पुरुष किसी अन्य को साथी न बनाए और अकेला ही विचरण करे। संन्यासी किसी की सिद्धि देखकर अपने साधन का त्याग नहीं करता और न वो सिद्धि से ही हीन होता है। पीने के लिए कपाल नामक लकड़ी का पात्र, निवास के लिए किसी वृक्ष की मूल, पहनने को जीर्ण शीर्ण वस्त्र, सदा एकाकी रहने का स्वभाव तथा सब देहधारियों में समस्त भावना ये जीवन मुक्त के लक्षण है। संन्यासी को तो सबका हितैषी होना चाहिए। वो शांत चित्त से रहता हुआ सदा दंड कमंडलू धारण करे और केवल आत्मा में ही रमता रहे। जब विचरण करे तो सब कुछ त्याग कर अकेला ही जाए। बस्ती में भिक्षा के लिए ही घुसे। संन्यासी का एकाकी रहना इसलिए भी आवश्यक है कि एक से दो होने पर जोड़ा कहा गया है और तीन मिल जाने पर गांव कहा जाता है और इससे भी अधिक होने पर तो पूरा नगर ही हो गया। इसीलिए शास्त्र में अकेले संन्यासी को ही भिक्षु कहा है।
वो अपने पास किसी को आने का अवसर ही ना दे, एक से दो भी ना होने दे, क्योंकि नगर ग्राम या मिथुन के रूप में रहने वाला संन्यासी अपने धर्म से पतित हो जाता है। कोई व्यक्ति का सम्मिलन होने पर उसमें राजा सेठ आदि का अथवा कहाँ कंची भिक्षा प्राप्त होती है, इस प्रकार की बातें होंगी। फिर विभिन्न वार्ताओं के फलस्वरूप परस्पर स्नेह, द्वेष, परनिंदा आदि के भावों की उत्पत्ति होगी। इसलिए निष्प्रिय पूर्वक अकेले रहने की ही शास्त्र ने आज्ञा दी है। उसे निरर्थक वार्तालाप नहीं करना चाहिए। दूसरे की बात या नमस्कार आदि का उत्तर नारायण कहकर देना चाहिए। एकांत स्थान में एकाकी रहकर मन, वाणी, देह और क्रिया द्वारा केवल ब्रह्म का ही ध्यान करें। मृत्यु या जीवन का कभी स्वागत न करें। जब तक मृत्यु काल ना आवे तब तक काल की प्रतीक्षा करें। उसे ना तो मृत्यु की प्रशंसा करनी चाहिए और ना जीवन की। इसीलिए जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं देखिएगा वो सब इंट्रोवर्ट है, कम बात बोलते हैं, अकेले रहते हैं, ठीक है। आप दुनिया में जितने भी ऐसे महान लोग देखेंगे वो ऐसे ही हैं। मृत्यु द्वारा अपने स्वामी की आज्ञा के लिए प्रतीक्षा करने के समान साधन पुरुष तो एकमात्र काल की ही प्रतीक्षा करे। नपुंसक के समान अर्थात काम भाव से शून्य रहकर अथवा अंधा लूला बधिर अथवा मुग्ध के समान रहता हुआ परम पुरुष इन छह गुणों के प्राप्त होने पर मुक्ति को प्राप्त होता है। जो भोजन करते हुए स्वाद आस्वाद को नहीं देखता और सत्य बात कहता है उसे जिह्वा रहित कहा जाता है। जो मनुष्य नवजात कन्या, षोडशी स्त्री और शतायुष वृद्धा को समान भाव से देखता हुआ राग द्वेष आदि के चक्कर में नहीं पड़ता वो संड कहा जाता है। जो साधक मल मूत्र त्याग के लिए अथवा भिक्षा के लिए ही घूमता है और जो प्रतिदिन एक योजन से अधिक नहीं चलता उसे पंगु कहा गया है। चलते हुए अथवा खड़े रहकर भी जो संन्यासी अपने नेत्र को चारों युग के अधिक दूर देखने के लिए नहीं फैलाता बल्कि झुकाए रहता है वो अंध यज्ञक है। जो हित अहित सुख या दुख वाली कैसी भी बात हो उसे सुनकर भी ना सुने हुए के समान शांत रहता है वो बधिर संज्ञक है। विषय का सामीप्य देह में शक्ति और इंद्रिय की स्वस्थता होते हुए भी जो सुप्त की भांति और विषयों के प्रति अनासक्त रहता है वो मुक्त कहा जाता है। संन्यासी पुरुष अपने संबंधियों, नट आदि के खेलों, जुआ, युवती, रजस्वला, भोज्य पदार्थ इन छह की और कभी ना देखे। अपने के प्रति मोह, दूसरे के प्रति द्रोह, माया, मद, राग, द्वेष उनसे सदा दूर रहे और मन में कभी इन इनके संबंध में विचार न करे। श्वेत वस्त्र पहनना, स्त्रियों के संबंध में बातचीत करना अथवा सोचना, इंद्रियों की ललुपता, दिन में शयन मंच पर बैठना और सवारी पर चलना सन्यासियों के लिए ये छह कर्म पाप ही हैं। जो पुरुष आत्मचिंतन की कामना रखता है वो दूर की यात्रा न करने का यत्न करे। मोक्ष की कारणभूता उपनिषद विद्या का संन्यासी को सदा अभ्यास करना चाहिए। ये अधिक उपवास अथवा अधिक तीर्थ यात्राओं के चक्कर में ना पड़े, अधिक विद्याओं के पठन पाठन भी इस उसके लिए त्याग्य है। सभाओं में व्याख्यान ना दे तथा पाप, दुष्टता और कुटिलता रहित बर्ताव करें। इंद्रियों को विषय की ओर कछुआ द्वारा अपने अंग को समेट लेने के समान समेट ले और इंद्रियों का तथा मन के कार्य व्यापारों को नष्ट कर दे। कामना और परिग्रह का त्याग कर हर्ष शोक के वश में ना पड़े। नमस्कार और स्वदा का ही पर, का भी परित्याग करे। ममता और अहंकार को लेस मात्र भी स्थान ना दे। किसी वस्तु की कामना ना करे, सदा एकांत का सेवन करे। ऐसा संन्यासी जगत के पास से अवश्य छूट जाता है। तो दोस्तों वीडियो बहुत बड़ा हो गया है, आज के वीडियो भी इतना ही। यहाँ से हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।